सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए हमारी लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्खे में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पानी की तरह पतले दस्त से तुरंत सरिफ एक घंटे में छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा पताने जा रहा हूँ दोस्तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दू कि अगर आप कुछ भी खाने पीने से पहले अपने हाथ को साबुन से अच्छी तरह से नहीं धोएंगे तो आपको पतला दस्त होने लगेगा कुछ भी खाने पिने से पहले जब हम साबून से अपने हाथों को अच्छी तरह से नहीं दोते हैं तो हमारे हाथों से बैक्टिरिया सीधे हमारे पेट में पहुचते हैं और पेट खराब कर देते हैं साथ ही मैं आप से ये कहना चाहूंगा कि आप पीने का पानी भी बिल्कुल साफ सुत्रा रखें पीने का पानी गंदा होने की वज़े से भी पतले दस्त की समस्या हो जाती है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो घरेलू नुस्का बताऊंगा वो पतले दस्त की समस्या से आपको सिर्फ एक घंटे में रहा दिला देगा तो चलिए बिना किसी देरी के ये नुस्का जाल लेते हैं दोस्तो इस नुस्के में जिस चीज का मैं प्रियोग करने जा रहा हूँ वो है जीरा, जीहां दोस्तो जीरे का प्रयोग आपको इस नुस्खे में करना है, करीब आपको एक बड़ा चम्मच जीरा का प्रयोग इस नुस्खे में करना है, दोस्तो आपको ये नुस्खा तयार कैसे करना है, मैं आपको बता देता हूँ, आपको करीब देड़ का पानी म एक बड़ा चमच जीरा डाल लेना है और इस पानी को आपको करीब 10-15 मिनट तक उबालना है जिससे की जीरे का पूरा सत इस पानी में आ जाए जिससे की जीरे का पूरा सत इस पानी में आ जाए इसके बाद आपको इस पानी को छाल लेना है दोस्तो ये नुस्का मैंने पहले से तयार कर रखा है तो मैं आपको दिखला देता हूँ इस तरह से दोस्तो आपको इस जीरे की चाय को बना लेना है आपको जैसा मैंने बताया बिल्कुल वैसे ही आपको इस चाय को बनाना है देड़ कब पानी में आपको एक बड़ा चम्मच जीरा डाल करके इसको 10 मिनट तक उबालना है उबालने के बाद इसा झानना है और ये नुस्खा तयार हो जाएगा अब आपको इसमें आधा नीबू का रस भी मिला लेना है तो यहाँ पे मैं इसमें आधे नीबू का रस भी मिला लेता हूँ इस तरह से आधे नीबू का रस इसमें आपको मिला लेना होगा ऐसे आपको आधे नीबू का रस इसमें मिला लेना है दोस्तो अभी ये नुस्खा तयार नहीं हुआ है इस नुस्खे को तयार करने के लिए आपको इसमें एक बड़ा चम्मच चीनी भी मिला करके घोल लेना है ध्यान रखिएगा कि जीरे के साथ ही आपको चीनी को नहीं उबालना है आपको अलग से इसमें एक चम्मच चीनी डालना है और इसे घोलना है जब इसमें आप चीनी घोल लेंगे तो इसे आप तुरंथी पी लीजिएगा ऐसा करने से आपको तुरंथी पतले दस्त की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा यानि कि पतला दस्त तुरंथी बंद हो जाएगा दोस्तो इसके साथ ही मैं आपको ये बता दूँ कि अगर आपको बिल्कुल पानी की तरह पतला दस्त हो रहा है तब आप इस नुस्खे को दूसरी तरह से बनाईएगा तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि पानी की तरह अगर आपको पतला दस्त हो रहा है तब आपको इस नुष्खे को कैसे तयार करना है दोस्तों आपको करीब एक ग्लास पानी में दो चम्मच जीरे का प्रयोग करना है यानि कि दो बड़ा चम्मच जीरा आपको एक ग्लास पानी में डालना है और इस पानी को किसी बरतन में 10-15 मिनट तक के लिए उबाल लेना है जिससे की जीरे का पूरा सत इस पानी में आ जाए जब ये पानी को आप 10 मिनट तक उबाल लेंगे तो भी इस पानी को आप छन्नी की सहायता से चान करके इसमें आधे से एक नीवू का रज भी मिला लेंगे उसके बाद आपको इसमें दो चम्मच चीनी का प्रियोग करना है जिहां दोस्तों ध्यान रखिएगा कि आपको इसमें दो चम्मच चीनी मिला करके इसे अच्छे से घोल लेना है और तुरंत इसे पी लेना है जञादा गरम आपको इस नुष्खे का प्रियोग नहीं करना है यानि कि जञादा गरम आपको ये नहीं पीना है हलका गरम आप पी सकते हैं ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपको पानी की तरह पतले दस्त से तुरंट ही छुटकारा मिल जाएगा लेकिन इस बात का आप पूरा ध्यान रखेगा कि इस नुस्खे का प्रियोग आपको तभी करना है जब आपको बिल्कुल पानी की तरह पतला दस्त हो रहा होगा नहीं तो आप इस नुश्के को सरिफ एक ही कब बनाएंगे यानि कि सरिफ एक ही कब आपको इस नुश्के का प्रियोग करना है अगर आपको बिल्कुल पानी की तरह पतले दस्त नहीं हो रहा है तो चलिए दोस्तो अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ, टिप्स में मैं जो आपको घरेलो नुस्का बताऊंगा, आप उस नुस्के का भी प्रियोग कर सकते हैं पानी की तरह पतले दर्श की समस्या को समाप्त करने के लिए दो कप पानी में दो चम्मत चाय की पत्ती डाल कर इस पानी को तब तक उबालिए जब तक की ये पानी एक कप ना बच जाए, जब ये पानी एक कप बच जाए तो इसे जहान कर इसमें आधे नीबू का रश निचोड़ कर पी लीजिए, ऐसा करने से पतला दस्त तुरंत ही ब सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही नए नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूँ, तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे कल शाम एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार